तो दोस्तों अब हम शुरू करने जा रहे हैं लाइनक्स operating system, ठीक है। हम लोगों ने पिछले ही वीडियो में पढ़ा था कि विंडोज operating system कैसा होता है, उसका सारा चीज़ देखा था। उससे पहले मैं एक छोटा सा बात बताऊँ, जैसा कि हम लोगों ने पिछले वीडियो में ही देखा था विंडोज 10 में, हालांकि अपने बुक में जो दिया है एक्सपी का दिया हुआ है, लेकिन अभी जैसे विंडोज 11 अभी अभी आया है तो मैं अभी विंडोज 11 यूज कर रहा हूँ। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ये देखिए स्टार्ट मेनू है। और अगर इसका वर्जन पता करने के लिए, और जैसे आपको पता करना है विंडोज का वर्जन, तो विंडोज प्लस आर कीबोर्ड में टाइप करिए, उसके बाद विन वर लिखिए, उसके बाद जैसे ये रन ओपन हो जाएगा, ठीक है। उसके विन वर लिख के ओके करेंगे या इंटर दाबेंगे तो ये देखिए विंडोज 11 आ गया, ठीक है। तो अभी मैं विंडोज 11 यूज कर रहा हूँ, ये अच्छा है ये। चलिए बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ और देखते हैं लाइनक्स operating system. सबसे पहले हम लोग देखेंगे overview of Unix slash Linux operating system. तो इसमें यही दिया हुआ कि even after 30 year of its creation Unix is still regarded as one of the most versatile, flexible and powerful operating system in computer world. यानी कि इसमें जो दिया है कि 30 सालों के लॉन्च होने के बाद भी यूनिक्स जो है one of the most versatile और फ्लेक्सिबल और पावरफुल operating system से जाना जाता है। और ये यूनिक्स जो क्रिएट किया गया था बेल लैब्स में क्रिएट किया गया था, ये यूएसए में है बेल लैब्स, ठीक है, 1970 में। तो अगर उसके हिसाब से देखें तो आपकी बुक का सिलेबस है थोड़ा पीछे दिया हुआ है, तो 1970 से अभी देखें तो 2021 चल रहा है, तो लगभग इक्यावन साल हो गए, 50 साल। यूनिक्स की बात हो रही है, लाइनक्स कुछ सालों बाद आया था उसके, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ यूनिक्स की बात हो रही है। तो ये सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिखा गया था उसी समय पे, जिस टाइम पे उसी समय मतलब सी प्रोग्रामिंग भी आया था 1970 के आसपास, उसके जैसे ही आया था उसके बाद ही उसी में लिख के इसको यूनिक्स को मतलब कि बनाया गया था, ठीक है। It support large number of simultaneous user, यानी कि ये मतलब कि अलग अलग टाइप के यूजर, बहुत सारे यूजर को सपोर्ट करता है। जैसे होता नहीं जब आप लॉगिन करते हैं विंडोज में तो विंडोज में बहुत कम यूजर होते हैं, लेकिन लाइनक्स में बहुत ज़्यादा यूजर आप क्रिएट कर सकते हैं अलग अलग, सबका यूजर नेम आईडी पासवर्ड आप अलग अलग रख के यूज कर सकते हैं, ठीक है। Runs with few alternative on many hardware platform, यानी कि इसमें यही दिया हुआ है कि ये बहुत सारे अलग अलग में प्लेटफॉर्म में मतलब सपोर्ट करता है। जैसे विंडोज में अगर बहुत कम आपका स्पेक्स रहेगा, पीसी का बहुत कमजोर रहेगा प्रोसेसर या वो, तो आपको विंडोज चलाने में दिक्कत होगी, लेकिन लाइनक्स जो है वही कम रहेगा फिर भी चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद यही आपका दिया हुआ है कि ये इजी टू यूज है, एलिगेंट है, सिंपल है, ठीक है, कंपेयर टू इसके प्रेडिसेसर्स के कंपेयर में, ठीक है। लाइनक्स की रिलेटिवली न्यू यूनिक्स फ्लेवर, तो लाइनक्स क्या है, इसमें यही दिया है कि यूनिक्स का एक नया फ्लेवर है, ठीक है। जैसे होता नहीं कि कोई एक फ्लेवर है उसमें आप फ्लेवर लगा के कोई भी चीज़ है, जैसे खाने होने का चीज़ है, फूड आइटम कहते हैं ना, फ्लेवर इसका चेंज हो गया, नया फ्लेवर आ गया इसमें, ये चीज़ डालने से, कोई आइटम डालने से, तो वही है यूनिक्स में ही कुछ चीज़ें चेंजेस करके उसको लाइनक्स को बनाया गया है, ठीक है। तो यूनिक्स से ही लाइनक्स बना है। तो इसको जो है ये कहाँ से मिला था, इसमें यही दिया कि derived from the work of Linus Torvalds. तो लाइनस टोरवाल्ड्स से इन्होंने इन्होंने जो है यूनिक्स में ही चेंजेस करके लाइनक्स बनाया है, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। तो Linux is one of many version of Unix operating system. तो लाइनक्स वही है, यूनिक्स का एक वर्जन आप इसको बोल सकते हैं। Working on Linux means working on one of the flavour of Unix, यानी कि अगर आप लाइनक्स पे काम कर रहे हैं, लाइनक्स यूज कर रहे हैं, तो आप किसी एक फ्लेवर को, किसी एक टाइप के यूनिक्स को यूज कर रहे हैं, ठीक है। यूनिक्स का एक टाइप ही लाइनक्स है। The main advantage of Linux is absolutely free, यानी कि लाइनक्स क्या है, एब्सोल्युटली फ्री है। लेकिन इसके कुछ पेड वर्जन भी आते हैं, लेकिन नॉर्मली बहुत सारे जो सिंगल यूजर के लिए है, जैसे आप कोई कंपनी है, आपको हज़ारों कंप्यूटर यूज करने हैं लाइनक्स के, तब आपको हो सकता है खरीदने काम करना हो तो हो सकता है आपके पास ऑप्शन है, नहीं तो आप फ्री वर्जन भी कंपनी में यूज कर सकते हैं लाइनक्स को, ठीक है। You need not spend even cost of CD, यानी आपको सीडी की भी कॉस्ट नहीं में भी खर्च करनी पड़ेगी, ये आप इंटरनेट से आसानी से फ्री में डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं, कोई भी इसमें सिक्योरिटी की नहीं मांगते। जैसे अगर विंडोज़ की बात करें हम लोग, मैं आपको दिखाता हूँ विंडोज़ की क्या प्राइस है। यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ गूगल पे विंडोज़ टेन प्राइज, यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ, दिखाता हूँ विंडोज़ की क्या प्राइस है। देखिए यहाँ पे आपको यहाँ मिल रहा है जैसे लाइसेंस की देखिए पाँच सौ रुपये, दो हज़ार प्रो वर्जन है, तो होम वर्जन है नौ हज़ार का। अगर आपको यूज करना है तो विंडोज़ तो आपको ये खरीदना पड़ेगा, नहीं तो बहुत सारे लोग क्रैक खरीदते हैं लेकिन वो सेफ नहीं होता, मतलब कि सेफ मतलब कि उसमें वायरस भी आ सकते हैं और कहाँ से आप डाउनलोड कर रहे हैं क्रैक वर्जन, तो फिर वो रिस्की होता है ना, आपका कोई सिक्योरिटी नहीं रहता। लेकिन इसीलिए आपको विंडोज़ अगर लेना है तो आप लैपटॉप वैपटॉप या पीसी ले रहे हैं तो आप पीसी ले रहे हैं तो आप विंडोज़ की खरीदिए, नहीं तो लैपटॉप के साथ वो लैपटॉप लीजिए जिसमें विंडोज़ फ्री आता है, ठीक है। तो यही है, मतलब कि विंडोज़ अगर आपको खरीदना है तो आपको पैसा देना पड़ेगा। लेकिन वही अगर हम लोग लाइनक्स सर्च करें, यहाँ पे हम लोग सर्च करते हैं फ्री लाइनक्स ओएस, तो यहाँ पे देखिए आ गया फ्री लाइनक्स ओएस के बारे में। यहाँ पे देखिए मिंट है, डेबियन है, उबंटू है, ये सब लाइनक्स के प्रकार है। देखिए नंबर वन पे मिंट है, उसके बाद डेबियन है, उबंटू है, ओपन एस है, सॉरी ओपन सी सूसी है, ठीक है, मंजारो है, फिडोरा है जो हम लोग के कोर्स में दिया हुआ है, फेडोरा, एलिमेंट्री है, ये सब लाइनक्स ही हैं, बस अलग अलग सब लोग कस्टमाइज कर दिए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है, इसको हम लोग मिनिमाइज करते हैं, आगे बढ़ते हैं। इसमें कोई रजिस्ट्रेशन फीस नहीं लगती, नो कॉस्ट पर यूजर कोई भी नहीं लगता, फ्री अपडेट आपको मिलते हैं, फ्री अवेलेबल operating system है, बहुत सारे नेटवर्किंग लैब सोर्स कोड मतलब आपको इस पर मिल जाते हैं। तो आप अगर आपको नॉलेज है इसके बारे में तो आप ये सोर्स कोड जो है लेके डाउनलोड करके उसमें उसमें चेंजेस करके अपना भी operating system बना सकते हैं। और ये एक पोर्टेबल है, मीन्स कैन भी कोई भी मतलब पोर्टेबल मतलब यहाँ पे दिया हुआ है कि किसी भी प्रोसेसर में चल जाएगा, मतलब कोई भी आप इसको डुअल बूटेबल भी कर सकते हैं, रिलायबल फास्ट सिक्योर, ये सब मैंने बता ही दिया है। तो यही है कि इसी प्रॉपर्टी की वजह से ये सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर जो होते हैं, यानी जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर होते हैं, उनके एमंग में, उनके बीच में बहुत ही ज़्यादा इसको पॉपुलर बनाता है। While working on it you may realise many more important feature and advantage of Unix. जब आप इस पर काम करेंगे, इसको यूज करेंगे तो आपको मे भी ये होगा रियलाइज होगा कि हाँ इसमें और भी ज़्यादा एडवांटेज है। वो आप जब यूज करेंगे तभी आपको सारा इसके फीचर्स पता चलेंगे, ठीक है। बहुत सारे इसके एडवांटेज है। आगे बढ़ते हैं। Most of the exercises are command line based but similar exercises you can try on your GUI based Linux. यानी कि इसमें यह दिया है कि लाइनक्स में जो होता है ज़्यादातर कमांड बेस्ड यूज करते हैं लोग, ठीक है। जैसे कमांड को लिख देंगे, टाइप कर देंगे, उसके बाद आपका सारा काम होगा। जैसे आपको जैसे विंडोज में अगर आपको कोई फोल्डर बनाना है तो आपको कमांड से नहीं करते ज़्यादातर यूजर। विंडोज में अगर आपको जैसे मान लीजिए वो करना है, फोल्डर बनाना है तो क्या करेंगे, जैसे हम लोग सी में जाते हैं, यहाँ जैसे मान लीजिए फोल्डर बनाना है तो यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, उसके बाद न्यू आइटम में जाएंगे, उसके बाद फोल्डर पर क्लिक करेंगे, तब फोल्डर बनेगा। लेकिन लाइनक्स में क्या होता है, लाइनक्स में आप कमांड से ही जैसे कमांड टाइप करेंगे एम के डी I R एक होता है मेक डायरेक्टरी के नाम से, तो उसके बाद फिर जो भी डायरेक्टरी का नाम है फोल्डर डाल देंगे, फाइल डाल देंगे तो बन जाएगा। यहाँ पे हमारे अब दिया हुआ है कि फेडोरा टेन इसमें दिया हुआ है, also known as Cambridge और रिलीज इन दो हज़ार आठ में रिलीज हुआ था। ये फास्टर बूट टाइम लाता है, ये सब लाता है, इसमें यही इसके फीचर दिया है, वायरलेस नेटवर्क शेयरिंग है, बेटर सॉफ्टवेयर मेंटेनेंस अपडेट है। तो यही चीज़ यहाँ फेडोरा दिया हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग सीखेंगे कि कैसे फेडोरा operating system इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पे वही चीज़ दिया हुआ है, ठीक है। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कैसे फेडोरा हम लोग इंस्टॉल करेंगे अपने पीसी में। सबसे पहले आपको फेडोरा टेन की डीवीडी आपको मिलेगी, जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं इंटरनेट से, ठीक है। आइए जानते हैं कैसे फेडोरा टेन डाउनलोड करते हैं हम लोग। यहाँ पे हम लोग डालेंगे फेडोरा, फेडोरा डाउनलोड गूगल पे सर्च करेंगे तो देखिए get Fedora dot O R G करके वेबसाइट आ जाएगा। इसको हम लोग खोलते हैं, उसके बाद ये खुल रहा है अभी, ठीक है। ये देखिए फेडोरा का वेबसाइट खुल गया है। अब यहाँ से आपको डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे देखिए फेडोरा जब खोलेंगे वेबसाइट तो आपको यहाँ पे तीन वर्जन दिख रहे हैं, Fedora work station, server Fedora, उसमें फेडोरा एल ओ टी या तो इसमें से हम लोग को जो नॉर्मल यूजर है हम लोगों के लिए ये तो सर्वर बेस काम करने के लिए होगा फेडोरा सर्वर, ठीक है। और ये दूसरे काम के लिए होगा, जैसे आपको कोई इको सिस्टम बनाना है उसके लिए। हम लोग को क्या इंस्टॉल करना है, फेडोरा वर्क स्टेशन। यहाँ डाउनलोड नाउ पे क्लिक करेंगे तो एक नया पेज खुलेगा। उसके बाद यहाँ से एक मीडिया फाइल डाउनलोड होगी, इसको नहीं करना है। यहाँ पे देखिए जहाँ मेरा कर्सर है यहाँ पे I S O file दिया, फेडोरा थर्टी फोर एट्टी सिक्स और sixty four D V D I S O. इस पर डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो आपका डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। इस पर जैसे डाउनलोड करेंगे, मैंने पहले डाउनलोड करके रखा है, मैं आपको दिखाता हूँ अपने पीसी में। देखिए मैं डाउनलोड में जाता हूँ, ये देखिए ये जो दिख रहा है जहाँ कर्सर है मेरा फेडोरा वर्क स्टेशन, ये लगभग one point eight six G B का फाइल है, I S O file. तो इसको डाउनलोड करेंगे, उसके बाद आपको इंस्टॉल करना रहेगा। अभी मैं आप जैसे मैं विंडोज इलेवन चला रहा हूँ तो मैं इसको हटा के फेडोरा तो नहीं इंस्टॉल करने वाला हूँ, लेकिन मैं आप लोग को दिखाने के लिए वर्चुअल बॉक्स होता है, जिन लोग को नहीं पता वर्चुअल बॉक्स, तो वर्चुअल बॉक्स में आप कोई भी operating system के अंदर आप operating system इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे मेरा विंडोज टेन operating system मेरे लैपटॉप में इंस्टॉल है, उसके अंदर मुझे अगर कोई operating system इंस्टॉल करना है बिना अपना विंडोज इलेवन हटाए हुए, तो मैं वर्चुअल बॉक्स की मदद से उसके अंदर ही इंस्टॉल कर सकता हूँ, ठीक है। तो आइए देखते हैं कैसे इंस्टॉल करते हैं।